तो यहाँ पर अभी मैंने देखिए आपको यहाँ पर देखिए इस तरीके से लग गई है। कॉर्नर हमारा ये ऐसे तैयार है।
नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री राम और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो ये देखिए, ये मेरे घर के बाहर जो एंट्रेंस है, जो मेन दरवाज़ा है हमारे घर के अंदर एंटर करने का, ये इस तरह से है इस टाइम पर। इसे मैंने 2021 में वॉलपेपर लगा के डेकोरेट किया था, तो ये दो साल में जो है पेपर अब ख़राब हो गया, इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया। दिवाली पर ही मैंने इसको लगाया था 2021 में, तब मैंने ये वाला चैनल शुरू नहीं किया था, तब मेरा दूसरा जो कुकिंग वाला चैनल है उस पर मैं कभी-कभी छोटे इस तरह से व्लॉग्स टाइप में या कुछ ऐसे होम डेकोरेशन या इस तरह की डेकोरेशन कोई भी जो मैं करती थी वो शेयर कर लेती थी। तो उस चैनल पर है मेरा ये वाला वीडियो वॉलपेपर का, लेकिन अभी आपको जो दिखा रही हूँ तो इस चैनल पर नहीं था। यहाँ पर तो सिर्फ मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये वॉलपेपर ख़राब हो गया दो साल में, एकदम कलर चेंज हो गया। जब लगाया था तो बहुत सुंदर लगता था, तो धूप वगैरह, हवा और क्या कहते हैं, मिट्टी वगैरह इतनी उड़ती है तो ये जो इसका कलर है ओरिजिनल वो ख़राब हो गया है। तो इस साल मैंने दिवाली पर सोचा इसे चेंज करूँ और कोई नया वॉलपेपर लगाऊँ। तो पहले मैंने वॉलपेपर भी मंगवा लिया था अमेज़ोन से, बट वॉलपेपर लगाने से क्या होता है, जब हम बाद में हटाते हैं ना उसे, तो जो दीवार है, अगर दीवार पे लगा तो फिर वो दीवार से कई बार पपड़ी वगैरह उखड़ जाती है, क्योंकि इनका एडहेसिव ना बहुत ज़्यादा वो थिक होता है, मतलब इतना अच्छा एडहेसिव होता है इस वॉलपेपर में कि कई बार दीवार के ऊपर से जो पेंट वगैरह है वो उखड़ जाता है। तो इस बार मैंने सोचा था कि मैं नहीं लगाऊंगी वॉलपेपर और कुछ और मेरे दिमाग में आइडिया आया था। तो आप देखिए सारा वॉलपेपर मैंने हटा दिया है और देखिए कितना गंदा हो रहा है यहाँ पर। और ये सारी जो चीज़ें हैं, दिवाली के टाइम पर हमें लगता है कि हमारा घर बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, तो मैंने सोचा है कुछ और इसके लिए, जिसके लिए देखिए ये जो ग्रीन ग्रास वाली जो मैट्स होती है ना, ये मैंने पाँच छः मैट्स खरीदी थी और इन मैट्स का यूज़ करूँगी मैं वॉल को डेकोरेट करने के लिए।
तो यहाँ पर देखिए इस तरह की मैंने मैट ली हैं, पाँच छः, एक, तीन, चार, पाँच।
तो ये साफ़ सुथरी भी रहेंगी, इन्हें जब चाहे पानी से क्लीन कर दीजिए, मिट्टी वगैरह आए तो इसको साफ़ कर सकते हैं आसानी से पानी डाल के।
ये पाँच मैट है, मेरे पास एक दो पड़ी हुई हैं पहले। तो मैं देखती हूँ इससे इसी को लगाऊँगी वहाँ पर। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं।
तो ये मैट्स मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ अपने वॉल पर। तो अभी मैं देख रही हूँ कि किस तरीके से लगेगा, तो अभी आपको दिखा रही हूँ मैं। तो यहाँ पर देखिए अब मैं इसको ना लगाना शुरू करूँगी मैट्स को एक एक करके। तो यहाँ पर पहले मैं सफाई कर दूँ और जो यहाँ पर प्लांटर रखते रखे हैं उन्हें भी हटा दूँ। तो अभी देखिए पानी नहीं डाला तो दो एक दिन से तो एकदम सूख गए, सूख गए, मिट्टी सूख गई है, पेड़ तो नहीं सूखा है, प्लांट बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं मिट्टी को साफ़ कर दूँगी। ये देखिए इधर भी वॉलपेपर रह गया क्योंकि गमले के पीछे रह गया था ना प्लांटर के, तो उसको भी मैं हटा रही। दीवार को अच्छे से साफ़ कर दूँगी और इसका फर्श भी अच्छे से क्लीन कर दूँगी। फिर लगाऊंगी मैं वॉल पे वॉलपेपर सॉरी ग्रास मैट लगाऊंगी। तो दिखने में देखिएगा बहुत ही अच्छा लगता है, बड़ा ही प्यारा लुक आएगा, आप देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए साफ़ करने के बाद अब मैं जो हूँ इस पे लगाऊंगी मैट।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सीढ़ियाँ जा रही हैं साथ से। तो मुझे इस तरीके से लगाना है कि सीढ़ी तक ना ना पहुँचे और बीच में मतलब जहाँ आप देख रहे होंगे एक निशान दिख रहा है वॉलपेपर का, बस यहाँ तक ही लगाना है मुझे मैट और इसके ऊपर लगाना है। क्योंकि फिर सीढ़ी के ऊपर तक तो नहीं लगा सकते ना, वो अलग रास्ता जा रहा है सीढ़ियों से ऊपर जाने का। तो बस जहाँ तक मेरे को मेरे को स्पेस मिला हुआ है अपने घर के लिए हमारे एंट्रेंस के लिए, बस उतने ही स्पेस पर मैं इस तरीके से मैट लगा दूँगी। और छोटे छोटे नेल्स के थ्रू मैंने इन्हें अच्छे से जो है लगा दिया है। और अभी बाद में मैं, मेरे पास ना कुछ नेल्स जो थे वो ख़त्म हो गए थे तो मैं लेकर आऊँगी दोबारा तो बीच बीच में लगा दूँगी, बट अभी इस तरह से मैंने लगा दिया है। तो आप देख सकते हैं दो लगा दिए और इसके ऊपर भी मैं लगा रही हूँ। तो ये अब पूरे चार मैट जो है मेरे यहाँ पर लग गए हैं और छोटे जो नेल्स हैं उनसे मैंने इनको अच्छे से कर दिया है।
ये यहाँ पर से देखिए इतना यहाँ से हमारा ये हो गया है।
बाकी जो है मैं बाद में बीच में एक एक और लगा दूँगी क्योंकि मेरे पास नेल्स थोड़े ही रह गए हैं, अभी मुझे इस दीवार पर भी करना है।
इसका ये वाला हिस्सा रहता है यहाँ का, इसको यहाँ तक लगाना है।
तो ये वाली जो वॉल है आप देख रहे हैं ना, इसका पेंट उखड़ गया क्योंकि वॉलपेपर हटाया था तो।
तो अभी इतना ही हुआ है, आपको दूर से दिखाती हूँ।
तो ये वॉल तो तैयार हो गई, अब ये दूसरी जो वॉल है इसको भी हमें तैयार करना है।
बाकी इधर से तो देखिए सीढ़ियाँ ऊपर को जा रही हैं, तो यहाँ तो लगाएँगे इतना, और बाकी नीचे की तरफ़ जो है हम गमले आ जाएँगे हमारे।
आप देख सकते हैं अच्छा लग रहा है, पूरा लगने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। और यहाँ पर अब देखिए मैं
तो यहाँ पर अभी मैंने देखिए आपको दिखाया इतना ही लगा है, मैंने लगा दिया है। और बाकी थोड़ा सा जो साइड का दिखाया मैंने आपको, देखिए इस साइड में ये इधर का यहाँ का रहता है, यहाँ का भी लगाना है। मेरी हालत देखिए।
तो वॉल के कॉर्नर में जो ऊपर ये इस तरीके का ये लगा हुआ था, एक फ्लावर की बंच लगा रखी थी मैंने, इसको हटा दूँगी और इसको क्लीन कर लूँगी। अभी कुछ टाइम पहले ही लगाई थी तो धुलने के बाद ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। और आप देखिए कितना ज़्यादा ये वॉल पे हम कभी जिस तरह से पूजा वगैरह होती है ना घर में, तो हम स्वास्तिक बना देते हैं तो उसके निशान पड़ जाते हैं, तो उन्हें भी मैं बाद में साफ़ कर लूँगी। ये तो फटाफट वाले काम कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास ना टाइम बिल्कुल भी नहीं है, मुझे घर की सारी क्लीनिंग करनी है और हाउस हेल्पर मेरे पास अब नहीं है, मैं खुद ही करती हूँ। हर साल वैसे मैं खुद ही करती हूँ और थोड़े टाइम के लिए हाउस हेल्पर रखी थी, तो अब अब नहीं है मेरे पास हाउस हेल्पर, तो मैं खुद ही सारे काम कर रही हूँ और मार्केट और शॉपिंग सब कुछ करना हो रहा है साथ में। तो देखिए यहाँ पे भी लग गई है मैट और ये इस तरह से लुक आ गया है, आप देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और अभी जब प्लांट्स लग जाएँगे यहाँ पर तो ये और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो ये बीच बीच में मैं बाद में थोड़े थोड़े से नेल्स और लगा दूँगी। वैसे ये इस तरीके से मैंने लगा दिया है कि बिल्कुल हिलेंगे नहीं अपनी जगह से, बिल्कुल सही से लगा दिया है। और अब ये सारा साफ़ कर दूँगी मैं, या जितना भी ये स्वास्तिक वगैरह बने हुए हैं इनको साफ़ करके, और ये जगह बहुत ही प्यारी हो जाएगी। कुछ मैं इसे आज डेकोरेट कर दूँगी और कुछ मैं इसे दिवाली से पहले, एक दिन पहले या दिवाली वाले दिन जैसे सभी लोग डेकोरेट करते हैं वैसे डेकोरेट करूँगी। अभी मैं जो जो हमारा एंट्रेंस वाला जो डोर है उसके बाहर सारी क्लीनिंग कर दूँगी। मुझे यहाँ पे सजा कर रखना अच्छा लगता है। तो इस वाले सी जो ये फ़ोटो का जो है सीनरी से भी मैंने साफ़ करके लगा दिया है ऊपर। और यहाँ पर देखिए दरवाजे पे जो पहले दिवाली की जो चीज़ें लगी थी वो हटा दी हैं सारी मैंने। और इसे दरवाजे में जो मिट्टी वगैरह है इसको भी मैं कपड़े की हेल्प से अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और बड़ा अच्छा लगेगा। तो वैसे तो एंट्रेंस हमेशा साफ़ सुथरा ही होना चाहिए घर का, क्योंकि सबसे पहले लोग घर के एंट्रेंस से अंदाज़ा लगा लेते हैं कि आपका घर अंदर से कैसा होगा, साफ़ सुथरा नीट एंड क्लीन होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए ये पिछले साल दिवाली पर मैंने लगाई थी इस तरह की ये, तो अभी इसे मैं क्लीन कर लूँगी।
तो फ्रेंड्स अभी अभी मैंने वो सारा आपको ग्रास मैट लगाई है, मैंने आपको दिखाया है। एंट्रेंस पे ग्रास मैट लगाई है और अभी उसका काम मैंने ग्रा, ग्रास मैट लग चुकी है, दरवाजे को भी मैंने क्लीन कर दिया। अभी मुझे प्लांटर रखने हैं और।
तो यहाँ पर देखिए जो मेरे प्लांटर रखे थे प्लांट्स वाले, वो मैंने यहाँ पर रख दिए। इनको थोड़ा सा पानी से क्लीन भी कर दिया है और पानी भी डाल दिया है इसमें। इनके लिए मैंने स्टैंड का ऑर्डर किया हुआ है, जब आएँगे तब लगाऊँगी। और यहाँ पर जो बुद्धा रखे थे मेरे प्लांट में पिंक कलर के, उन्हें मेरी बेटी ने अच्छे से साफ़ करके उस पर वाइट पेंट करके उसे ब्लैक और गोल्डन पेंट कर दिया है, सूख रहा है। और यहाँ पर एक ले लिया मैंने ट्रे, लकड़ी की ट्रे है ये, मैं शिमला गई थी तो वहाँ से लेकर आई थी। तो मैंने इस पर गोल्डन पेंट कर दिया, मतलब गोल्डन स्प्रे पेंट। तो मुझे ध्यान आया कि पहले मुझे इसे वाइट करना था, जल्दबाजी में मैंने जो है इस पर गोल्डन स्प्रे पेंट कर दिया था। तो अब मैं इस पर कर रही हूँ वाइट स्प्रे पेंट, लेकिन जैसे ही मैंने वाइट स्प्रे पेंट इसमें किया तो इसका कलर पिंक होने लग गया, मतलब कलर चेंज होने लग गया। यानी कि जो ये ट्रे है इस पर पहले से ही कोई कलर हुआ हुआ था, तो वो कलर वाइट के साथ मिलकर जो है पिंक हो गया। बट अब इतना टाइम नहीं था कि मैं इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगाती, इसको क्लीन करती। तो ये आज वैसे भी नौ तारीख है और तीन दिन रह गए हैं दिवाली को, तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं था। फटाफट से मैंने किया इसे पेंट, और पेंट करने के बाद मैंने इसे सूखने के लिए रख दिया। और आज मेरा फास्ट भी है और सुबह से मैंने कुछ भी जो है खाया नहीं है, टाइम ही नहीं मिला, सारा दिन सफाई और ये सारे कामों में निकल गया। तो यहाँ पर देखिए एक छोटे से इस तरह के ना मेरे पास टेराकोटा के गणपति जी बहुत साल पुराने हैं, बहुत ज़्यादा, ये कम से कम बीस इक्कीस साल पुराने हैं मेरे पास। और ये ऐसे ही थे, इन पर कोई कलर नहीं था। तो इसे सूखा मतलब इसे अच्छे से मैंने इसकी मिट्टी वगैरह हटाकर इस पर गोल्डन स्प्रे पेंट कर दिया। तो देखने में न्यू जैसे लग रहे हैं, ये बहुत प्यारे लगते हैं मुझे, तो इसलिए मैं कभी इन्हें नहीं हटाती। और अब इसको इस तरह से गोल्डन पेंट कर दिया है तो ये देखने में प्यारे लग रहे हैं, इसे सूखने देंगे। और यहाँ पर देखिए ये एक इस तरह के ना सूर्य का जो चेहरा होता है ना, सूर्य वाला चेहरा जो होता है, ये है मेरे पास। ये भी टेराकोटा का और ये भी कुछ मतलब पाँच छः साल पुराना ही है ये मेरे पास। तो ये थोड़ा सा ख़राब हो गया था, तो मैंने सोचा देखती हूँ ट्राई करके कि इसको हम पेंट करें तो ये कैसा लगेगा। तो पेंट करने के बाद ये काफ़ी अच्छा दिख रहा था, न्यू जैसा लग रहा था। तो अगर हम कुछ चीज़ें अपने घर में पुरानी चीज़ों को डीआईवाई करके या पेंट करके उनको दोबारा से नए जैसा लुक दे सकते हैं तो हमें ऐसा करना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारे पैसे भी बचते हैं और हमें खुद भी अच्छा लगता है, खुशी मिलती है कि हमने पुरानी चीज़ों को you reuse किया है। तो यहाँ पर देखिए दोनों चीज़ें सूख गई हैं, तो मैंने रख दिया है, लगा दिया दीवारें, दीवार पे गणपति जी। और इस तरह का ये जो उतारा था मैंने रेड कलर का, इसे भी क्लीन करके लगा दिया है।
और ये आर्टिफिशियल देखिए ग्रीन कलर की इस तरीके से जो हैंग करने के लिए होती है, मार्केट में बहुत मिलती है इन दिनों। तो मेरे पास हमेशा से ही रहती हैं कभी कभी मैं हर साल एक आध नया ख़रीद ही लेती हूँ दिवाली पे, क्योंकि दिवाली पे ऐसी चीज़ें मिलती हैं। तो दोनों साइडों में मैंने इन्हें हैंग कर दिया, एक बेल है इस तरह से। और ये सूर्य देव जो हैं, ये भी मैंने दरवाजे पे लगा दिए। तो लुक देखिए चेंज हो गया है, डेकोरेट कर दिया इस तरह से मैंने इसको जितना मैं अभी कर सकती हूँ, बाकी मैं दिवाली पे करूँगी। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैंने ये जो बुद्धा जी मेरी बेटी ने पेंट किए थे, इन्हें भी यहाँ रख दिया है। तो देखिए लुक चेंज हो गया पूरा, बहुत अच्छा लग रहा है। और उसके बाद जो है मैं दिवाली पे और डेकोरेट करूँगी तो आपको दिखाऊँगी। तो मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, ज़रा भी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.